cartoon animator में ये सभी कैरेक्टर हम किस तरह से यूज़ करेंगे आज हम ये देखेंगे। तो यहाँ पर हम cartoon animator 4 का यूज़ कर रहे हैं। आप इसको cartoon animator 4, 5 या जो भी नए अपडेटेड वर्जन रहेंगे उन सभी में यूज़ कर पाएंगे। और सबसे पहले cartoon animator 4.5 वर्जन में ही ये कैरेक्टर चलेंगे। ये जानने के लिए आपने यहाँ सर्च में आना है और यहाँ पर यदि हम देखें तो ये cartoon animator 4 हमको दिखेगा और यहाँ इसके डेप्थ पर हमने क्लिक किया तो यहाँ पर हमको दिख रहा है cartoon animator 4.5 वर्जन इसी में चलेगा। इससे जो नीचे के वर्जन है उसमें ये कैरेक्टर आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। आपने ये जो कैरेक्टर हैं, अब ये सभी कैरेक्टर जब आप डाउनलोड करेंगे तो इस तरह की जिप फाइल आपको दिखेगी। आपने राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद एक्सट्रैक्ट here करेंगे तो इस तरह से ये फाइल खुल जाएगी। इस फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करके हम cartoon animator पे ला सकते हैं या फिर फाइल में जाएंगे और यहाँ से ओपन करेंगे तो ये सभी कैरेक्टर यहाँ पर ओपन हो जाते हैं। अब सबसे पहला काम तो ये सभी कैरेक्टर को हमने यहाँ अपने कस्टम में ऐड कर लेना है ताकि हम इजीली यहाँ पर काम कर पाएँ। सभी कैरेक्टर के साथ हम एक साथ काम नहीं कर सकते हैं। तो जिस भी कैरेक्टर को आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं उसको आपने सेलेक्ट करना होगा। एग्जाम्पल किसी भी कैरेक्टर को आपने डबल क्लिक करना है और यहाँ से एफ की प्रेस करके इसको फोकस कर सकते हैं। फिलहाल इसको हम ऐड कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ से एक्टर टैब में जाना होगा और यहाँ से कस्टम में हमें जाना होगा और यहाँ ये जो कैरेक्टर का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करना है। प्लस के आइकन पर हम क्लिक करेंगे तो ये जो कैरेक्टर है ये हमारा यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो हमें फिर से ये फाइल को ओपन नहीं करना होगा, एक एक करके आपने सभी कैरेक्टर को यहाँ पर ऐड कर लेना है। अब जैसे ही ये कैरेक्टर यहाँ पर ऐड हो जाएगा आपने खाली जगह पर कहीं पर क्लिक करना है, अदरवाइज जो कैरेक्टर हमने पहले ऐड किया है वहाँ पर कैरेक्टर ये रिप्लेस हो जाएगा। तो अभी ये कितना टाइम लेगा ये डिपेंड करता है आपके पीसी में, तो फिलहाल बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेता। आप यहाँ पर इसको, अ, कोई भी नेम दे सकते हैं। सपोज़ हम यहाँ पर इसको जो भी कैरेक्टर का नेम है वो हम इस तरह से दे सकते हैं। अब यहाँ पर आपने ये जो खाली स्पेस है यहाँ पर क्लिक कर देना है और फिर से दूसरे कैरेक्टर को आपने सेलेक्ट करना है, ऐड कर लेना है। किसी भी कैरेक्टर को हम मॉडिफाई कैसे करेंगे या एनिमेशन कैसे लगाएंगे। सपोज ये कैरेक्टर है, इसको हमने डबल क्लिक करना है। अब यदि हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर यदि कोई भी मोशन हम लगाने की कोशिश करें तो यहाँ पर फेल्ड दिखा रहा है, क्योंकि ये फाइल जहाँ पर बनाई गई थी वहाँ से इसको हटा करके दूसरी जगह लेकर के आए तो वो सारे मोशन यहाँ पर नहीं दिखेंगे।
ये सारे मोशन या तो हमें खुद से बनाने होंगे या फिर हमें एनिमेशन पे जाना होगा और यहाँ से हम जाएंगे परफॉर्म में और यहाँ से जी थ्री या फिर जो भी मोशन आप लेना चाहते हैं, सपोज मोशन में आप जाते हैं और यहाँ से ह्यूमन में आएंगे और ये काफ़ी सारे हैं, आप देख लीजिए। तो नाउ यहाँ से एरो से हम बैक आते हैं और भी यहाँ पर ये काफ़ी सारे मोशन हमको मिल जाएंगे, इन सभी को हम यूज़ कर सकते हैं। जो भी हमको राइट क्लिक करके मिलते हैं वो सारे मोशन हमको यहाँ मिल जाएंगे और इनको हम इजीली अप्लाई कर पाएंगे। तो अभी एक वोक का ही हम देख लेते हैं। तो सिंपल, हालांकि ये जो वोक है वो हमारा जो इंडियन कल्चर है वैसी वोक नहीं है। तो ये हम सेंटर वाली इसको हमने डबल क्लिक करना है, जिस भी कैरेक्टर पे आप अप्लाई करना चाहते हैं इस पे आप डबल क्लिक करके जो भी एनिमेशन आप लगाना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं।
कौवे भैया
एफ थ्री प्रेस किया हमने और यहाँ पर देखें इसके मोशन पर हमें जाना होगा और मोशन पर जाने के बाद अभी टाइमलाइन को यहाँ से पकड़ के हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और जैसे ही माउस हम यहाँ लेकर के आएंगे इसके सामने कॉर्नर पे इसके माउस को लेकर के आएंगे, एरो ये आपको दिखना चाहिए। अब आपने माउस को प्रेस करना है, दबाए रखना है और आगे की तरफ इसको लेकर के जाना है। तो देखिए मल्टी कॉपी हमने यहाँ पर की है और इस तरह से मल्टी कॉपी हम कर पाए रहे हैं। अब इसको यदि हम चलाना चाहते हैं तो फर्स्ट फ्रेम पर ये कैरेक्टर यहाँ पर है, सपोज एग्जांपल इसको हम यहाँ नीचे रख लेते हैं। तो फर्स्ट फ्रेम पर ये कैरेक्टर आपका यहाँ है और सेकंड सपोज अभी हम सिर्फ हंड्रेड फ्रेम इसको एनिमेशन कर रहे हैं तो हंड्रेड फ्रेम पर हमने इसको उठाना है और जहाँ भी इसको हम रखना चाहते हैं वहाँ हम रख सकते हैं इसको कुछ इस तरह से।
जंगल
अब यदि हम यहाँ से बैक जाएं और फिलहाल अभी हम इसको फोकस कर लेते हैं, एफ की प्रेस करेंगे तो फोकस आप कर पाएंगे। टाइमलाइन को एफ थ्री के साथ हम वापस हटा देते हैं और ये कैरेक्टर आगे जाएगा तो थोड़ा सा स्पेस हम यहाँ पर मेंटेन कर लेते हैं, इसको पीछे कर लेते हैं। अब यहाँ से इसको प्ले हम करेंगे तो ये हालांकि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस हमने इसको दिया है, तो हमें ये ध्यान रखना होगा आखिर कितनी समय में हमने इसको कितनी दूर तक आगे लेकर के जाना है।
कौवे भैया क्या तुम देख रहे
सपोज इसको हम हंड्रेड फ्रेम तक लेकर के गए थे और हमने one second F three press करना है, थोड़ा सा जूम आउट हम कर लेते हैं, कैरेक्टर हमारा स्पेस से आगे चला गया तो इसको दूरी आपने कम देनी है। यहाँ पर हंड्रेड फ्रेम पर हम वन सेकेंड आएंगे, यानी कि हमें इसको फ्रेमिंग अभी ज़्यादा देने होंगे इतनी दूरी के लिए। और वन सेकेंड यहाँ से हम बैक आएंगे, ये जो नीचे प्ले बार है यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं।
कौवे भैया क्या तुम देख रहे
तो अभी भी थोड़ा सा है, फिलहाल मैनुअली कैसे क्रिएट करेंगे वॉक साइकिल ये हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। अब किसी भी कैरेक्टर को आप मॉडिफाई किस तरह से करेंगे, सपोज इसके लिपसिंग हमको सही नहीं लग रहे हैं, वो हम बदलना चाहते हैं, या आंखें या अदर कोई भी जो है आप इसको बदल सकते हैं।
तो फर्स्ट तो हम यहाँ पर देख लेते हैं, अगर ऑडियो आपने अप्लाई करना है तो कैसे करेंगे। क्रिएट स्क्रिप्ट पर आपने जाना होगा और यहाँ से वेब फाइल पर आप जाएंगे और जो भी ऑडियो आप लगाना चाहते हैं एम पी एम पी थ्री, और यहाँ पर देखें क्या क्या फॉर्मेट ये सपोर्ट करेगा। वेब फाइल है और एम पी थ्री ये सपोर्ट करेगा, उस फॉर्मेट में आपका ऑडियो होना चाहिए। आप डायरेक्टली रिकॉर्ड भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो पहले से रिकॉर्डेड है, इसको हमने सिर्फ ओपन करना है।
ओ मेरी प्यारी सी छोटी सी चिड़िया रानी, आप भी बहुत सुंदर हो।
कौवे भैया, क्या तुम देख रहे हो, जंगल में दाने की कमी होने।
तो ये हमारा कैरेक्टर इस तरह से बातचीत करता हुआ आगे तक चला गया है। फिलहाल हम राइट क्लिक करके रिमूव ऑब्जेक्ट एनिमेशन का यूज़ करेंगे तो सारा जो एनिमेशन है वो यहाँ से रिमूव हो चुका है, जा चुका है। अब इसमें कुछ बदलाव करने हैं तो हम कैसे करेंगे, इसको आपने सेलेक्ट करना है, कंपोजर मोड में लेकर के जाना है। सेम टेक्निक से आप इसको cartoon animator 5 में भी कर पाएंगे। तो इसको हम कंपोजर मोड में लेकर के जाएंगे अगर हम कोई भी बदलाव इस कैरेक्टर में करना चाहते हैं। तो फिलहाल इसको डायरेक्टली आप पी एच डी यानी कि फोटोशॉप में लेकर के जा कर के कर सकते हैं सभी कुछ। अदरवाइज अभी इसके लिप्स हमको ठीक नहीं लग रहे हैं और उनको हम चेंज करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे। फिलहाल इसको जूम कर लेते हैं हम और यहाँ से प्लस के बटन पे क्लिक करके नीचे ले आते हैं। यहाँ देखें हमको सीन मैनेजर दिख रहा है और यहाँ पर ये, अ, कंटेंट मैनेजर पर हम आते हैं। लेयर मैनेजर में सारे आपके लेयर इसको आपको दिखेंगे। सीन मैनेजर में ये सारे आपको सीन में दिख जाएंगे और यहाँ से कंटेंट मैनेजर में हमें इसका जितना भी डाटा है वो यहाँ पर दिखेगा। सपोज एग्जांपल हेड में हम जाते हैं और यहाँ से पूरा हेड अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ से सपोज जी थ्री का या फिर जो भी हेड आप करना चाहते हैं, सिर्फ आपने डबल क्लिक करना है, पूरा फेस हटके ये पूरा फेस यहाँ पर आ जाएगा। यदि आप ये फेस यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो कस्टम में आप जाएंगे, आप यहाँ पर सेव भी कर सकते हैं। फिलहाल अभी हम टेम्पलेट में आ जाते हैं और यहाँ से हमने सपोज नाउ जी थ्री में अगर हम आए और जी थ्री में हमें क्या करना चाहते हैं, इसका माउथ, इसका लिपसिंग हम चेंज करना चाहते हैं। तो जी थ्री तीन सौ साठ भी आप लगा सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप जी थ्री भी लगा सकते हैं। फिलहाल ये सभी कैरेक्टर जी थ्री हैं। सपोज एग्जांपल ये हम इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पर सिर्फ डबल क्लिक करना है और यहाँ लिप्स में जितने भी पहले के इमेजेस हैं वो सारे हट जाएंगे और यहाँ पर नए आ जाएंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये आ चुके हैं। फिलहाल ये बोन सेटअप हमको डिस्टर्ब कर रहा है तो इसको हम फिलहाल हाइड कर देते हैं। आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे, यदि आप एक साथ सभी इमेजेस को यहाँ पर जितने भी इमेज लगे हैं लिप्स में उनको एक साथ रिसाइज करना चाहते हैं तो स्प्राइट एडिटर में आपने नहीं जाना है, आपने इसको यहाँ पर इस तरह से इसको रिसाइज करना है और यहाँ से डायरेक्टली अभी आप इसको रिसाइज कर सकते हैं और थोड़ा रोटेट करना है तो इस तरह से आप इसको रोटेट कर सकते हैं इस तरह से।
सेम इसी तरह से इसकी आंखों को आपने चेंज करना है। तो अभी यदि हम यहाँ पर स्प्राइट एडिटर में जाएंगे, यदि इसको हम सेलेक्ट करें तो स्प्राइट एडिटर में यदि हम आते हैं, एक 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 इमेजेस को आपने चेंज करना है या रिसाइज करना है। जब ये लिपसिंग में मल्टीपल इमेजेस चलती हैं तो कोई बहुत आगे जा रहा है, कोई बहुत छोटा बड़ा या उसकी पोजीशन यदि चेंज हो गई है तो आपने स्प्राइट एडिटर में आकर के एक एक इमेज को आपने सेलेक्ट करना है और फिर आपने चेंज करना है। सपोज एग्जांपल ये है, अभी यहाँ पर हम देखें तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करें तो यदि आप चाहते हैं कि बातचीत करते समय ये जो इमेज है ये चेंज हो या फिर इसका साइज, अ, कुछ भी हो, सपोज एग्जांपल इसको हम रिसाइज कर रहे हैं, तो आप इस तरह से मैनुअली आपने एक एक को, अ, यहाँ पर सेलेक्ट करके करना होगा। ये जो मेथड है सेम मेथड आपने यूज करना होगा अ, इसकी आंखों पर और सभी इस तरह के जिसमें कि मल्टीपल इमेजेस होती हैं वहां पर आपने ये इस तरह से इसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब इस तरह से आप एक एक कैरेक्टर को मॉडिफाई कर सकते हैं, मनचाहा लिपसिंग आप लगा सकते हैं, या फिर जो भी फ्री कैरेक्टर हैं वेबसाइट पर आपने उन कैरेक्टर को डाउनलोड करके भी इनके साथ में उनको मॉडिफाई कर सकते हैं। और कलर वगैरह चेंज करना है तो आप डायरेक्टली इनको फोटोशॉप में लेकर के जा सकते हैं। अब ये कैरेक्टर वापस आप लेकर के आएंगे स्टेज मोड में और फिर से आपने इसको सेव कर लेना है, तो ये आपका एक फाइनल यहाँ पर आउटपुट हो जाएगा। तो यहाँ पर कंपोजर मोड में थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा चीज़ों को सेव करने में और यहाँ से बैक आने में, तो इसको थोड़ा सा ईजिली और आराम से ही कीजिएगा। अब यहाँ से यदि हम बैक आए इस तरह से तो ये हम देखें तो ये सभी कैरेक्टर आप यूज़ करके, अ, जो है वो वर्किंग कर सकते हैं और, अ, इनको ईजिली आप मॉडिफाई कर सकते हैं, इनके लिपसिंग को, इनकी आईज़ को। तो यहाँ पर हम देखें किसी भी कैरेक्टर में तो इनकी आईज़ भी कंप्लीट हैं और इनको मॉडिफाई तो हम करना सीख ही चुके हैं। और आप, अ, इसकी ये आंखें हटा करके कोई दूसरी लगा सकते हैं, या फिर, अ, इनको आप लिपसिंग का भी सेम है, सिर्फ आपने ऑडियो लगाना है, ऑडियो लगा करके आप देख सकते हैं। लिपसिंग यदि अच्छे से काम कर रहा है तो ठीक है, अदरवाइज कंपोजर मोड में ले जा करके आप उसको उसमें चेंजेस कर सकते हैं। क्योंकि जब कैरेक्टर सेटअप किया जाता है और उसको एक जगह से दूसरी जगह जब हम इसको रिप्लेस करते हैं या भेजते हैं तो थोड़े बहुत उसमें जो है चेंजेस आ जाते हैं। अब यहाँ पर ये कंप्लीट बॉडी के पार्ट हैं। अब यहाँ पर यदि हम फेस में जाएंगे तो फेस में हम, हमें इसकी सभी चीज़ें दिखेंगी। ये जो स्प्राइट एडिटर अभी हमको यहाँ दिख रहा है, स्टेज मोड में इनको यूज़ करके हम टाइमलाइन पर इन चीज़ों को मैनुअली एनिमेट कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर स्प्राइट एडिटर आपको दिखेगा। अब यहाँ पर यदि आंखों में आप कोई बदलाव करना चाहते हैं, सपोज लेफ्ट आई अगर हम यहाँ पर आए तो यहाँ पर इसमें जितने भी इमेजेस यहाँ पर आपको दिखेंगे, देखें फर्स्ट ये इमेज है, सेकंड मैन्युअली आपने टाइमलाइन पर क्लोज दिखाना है, एक आंख इसको बंद दिखाना है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो ये हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। और नेक्स्ट किसी भी फ्रेम पर यदि आप इसको ओपन दिखाना चाहते हैं तो आप इसको ओपन दिखा सकते हैं। अब ये आपने बाय कहाँ से करने हैं, तो आप सीधा यहाँ आ जाएंगे वेबसाइट पर एनिमेशन इजी डॉट कॉम पर, और यहाँ से कंटेंट स्टोर में आना होगा, आपने टू डी स्टोर में आना होगा, इसका लिंक आपको आई थिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपने यहाँ पर आप देखें तो ये है, ये है, और आप ऐड टू कार्ट करके या फिर थोड़ा सा आपको पहले साइन अप कर लीजिएगा वेबसाइट पर, साइन अप कर लेंगे तो इजी रहेगा, अदरवाइज वो आपको साइन अप करने के लिए बोलेगा वेबसाइट। आपने यहाँ से ऐड टू कार्ट पर जाना है, व्यू कार्ट पर जाना है, और इसको आपने सपोज, लेकिन इसको आपने एक ही बार ऐड टू कार्ट करना है, अदरवाइज वो उसको मल्टीपल चार्जेस आपको बोल देगा। और आपको ये यदि यहाँ पर नहीं दिखेगा, सपोज अभी हमने तो यहाँ पर फिलहाल व्यू कार्ट पर हम जाएंगे, तो इसको हम व्यू कार्ट पर जा करके और यहाँ पर देखें अभी फ़िलहाल उतना ही दिखा रहा है, तो डायरेक्टली हमने इसको चेकआउट पर क्लिक करना होगा। और यदि आपको ये एक से ज़्यादा दिखा रहा है तो आपने इसको मैनेज करके और यहाँ पर जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है सिर्फ वो फिल कर दीजिए, और यूपीआई यहाँ पर जो भी है आपका वो दे दीजिए, और जो भी आप यहाँ पर यूपीआई में आपके आ रहा है वो सब यहाँ से सेलेक्ट करके आप इसको पे कर सकते हैं। हालांकि स्कैन करने का ऑप्शन आएगा आपको, तो आप इसको स्कैन कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आपने यहाँ पर जाना है और अपने डैशबोर्ड में जाना है, जो भी आपने ऐड कर लिया है, ऐड टू कार्ट कर लिया है। और एक से ज़्यादा चीज़ें अगर आपको दिख रही हैं तो आपने यहाँ पर जाना होगा और आप इनको डायरेक्टली यहाँ से आप इसको यहाँ से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। ऑर्डर हिस्ट्री में यदि हम आए तो यहाँ पर सारी जो ऑर्डर हिस्ट्री है वो आपकी आ जाएगी। तो फिलहाल अभी यहाँ पर ऑर्डर हिस्ट्री में कुछ नहीं है। और डायरेक्टली आप माई अकाउंट पर जाकर भी यहाँ से इन सभी चीज़ को मैनेज कर सकते हैं। सपोज ये ऑर्डर है तो यहाँ पर हम जाएंगे, जो भी ऑर्डर आपने किए होंगे और आपको नहीं दिख रहे हैं तो डायरेक्टली आप यहाँ पर जाकर उनको देख सकते हैं। और आप एक से ज़्यादा बार भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं जो भी ऑर्डर है। और आपने यहाँ पर व्यू पर जाना है और उसको आप डायरेक्टली यहाँ व्यू पर जाने के बाद में ये डाउनलोड का बटन आपको आ जाएगा। यहाँ पर सीधा आपने इस डाउनलोड के बटन पर क्लिक करना है। फर्स्ट टाइम करें या सेकंड टाइम करें, फिलहाल ये फ्री वाला है तो हम यहाँ पर जाएं, यहाँ फ्री पर डाउनलोड पर हमने क्लिक करना है तो ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पर।
जैसे ही डाउनलोड होगी आपको जिप फाइल यहाँ पर मिलेगी, तो जिप फाइल को आपने एक्सट्रैक्ट करके यूज़ करना है। तो देखें ये डाउनलोडिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। तो अभी ये जो डाउनलोडिंग हुई है इसको हम यहाँ पर देख लेते हैं फर्स्ट। ओके, ये फ्री आई थिंक फ्री है, तो ये फ्री कैरेक्टर आपको मिलेगा। इसके लिए भी आपने टू डी स्टोर पर जाना होगा और यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आए तो आई थिंक देखें ये यहाँ पर फ्री कैरेक्टर है। तो काफ़ी फ्री कैरेक्टर है जो कि वेबसाइट पर आने वाले हैं। तो आपने डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करना है और आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि साइन अप आपको करना ही होगा। अब ये जो कैरेक्टर हमने डाउनलोड किया है ये हमको यहाँ डाउनलोड में मिलेगा। इसको आपने यहाँ से कट कर लेना है और किसी भी यूनिक फोल्डर में उसको पेस्ट कर लीजिए। नाउ यहाँ पर इसको हम पेस्ट करें और राइट क्लिक करें और इसको एक्सट्रैक्ट हियर हम करेंगे तो ये कैरेक्टर हमारा ओपन हो जाएगा। इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं या फिर फाइल में जाकर ओपन करके भी इस कैरेक्टर को आप यहाँ ला सकते हैं। हालांकि ये कैरेक्टर इस पैकेज में भी है। टोटल जो कैरेक्टर हैं ये 21 कैरेक्टर हैं और इनको आप इजीली मॉडिफाई एंड यूज़ कर सकते हैं।